जय हिंद टू ऑल ऑफ you. क्या आप भी noun के बारे में पढ़ना चाहते हैं, समझना चाहते हैं कि noun होता क्या है और noun कितने प्रकार के होते हैं? तो चलिए इस वीडियो में बात करते हैं कि noun क्या है और कम से कम समय में आपको noun को समझाने का प्रयास करेंगे। चलिए तो वीडियो स्टार्ट करते हैं। दूसरी बात, आप अगर चैनल पर नए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक अवश्य करें। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले बात करेंगे noun. तो देखिए, याद करने के लिए आप इसका बहुत लंबा डेफिनेशन आप याद कर सकते हैं, ओके, लेकिन एक लाइन में याद रखिएगा, noun is a naming word. आप बोलेंगे नहीं समझ में आया, noun is a naming word मतलब तो noun नाम बताने वाला कोई भी शब्द है। इसका हिंदी अर्थ जो होता है noun का वो होता है संज्ञा। संज्ञा मतलब किसी का भी नामकरण करेगा। जो भी आपके सामने आंखों से दिख रहा है इस दुनिया में, यूनिवर्स में कुछ भी आपको दिख रहा है, जो कुछ भी आपको दिख रहा है उसका कुछ ना कुछ नाम होगा, कुछ ना कुछ नाम होगा। जैसे आपको ये दिख रहा पेन है, आपका मोबाइल आपके सामने दिख रहा, ये भी एक नाम हुआ इसका मोबाइल, तो ये भी इसका नाम है ना। तो noun क्या है? एक नाम बताने वाला शब्द है। ये ऐसे पंडित जी का काम करता है जो नामकरण करते हैं। ये ऐसे व्यक्ति हैं जो सबका नाम रखते हैं। कौन? noun. ठीक है, वैसे डेफिनेशन हमने नीचे लिखा है, आप देख लीजिएगा। ओके, तो याद रखिएगा, कुछ भी आपके सामने दिख रहा, कुछ भी आपके सामने, अगर आप किसी रूम में बैठे हैं तो फैन दिख रहा, लाइट्स दिख रही हैं, ओके, आपको अलग-अलग इक्विपमेंट दिख रहा, तो वो भी आपका क्या है, उसका एक कुछ ना कुछ नाम होगा, वो भी noun है। ओके, ठीक है, आप बोलेंगे जो नहीं दिखता वो, जो नहीं दिखता वो noun नहीं है, तो जो नहीं दिखता वो भी noun है, जो नहीं दिखता वो भी noun है। मतलब कौन कौन, जैसे बात करें एफ ए क्यू एस, आप बोलेंगे इसका मतलब क्या है, जितनी भी फीलिंग्स हमारी हैं, जितनी भी फीलिंग्स भावनाएं होती हैं, वो भावनाओं का भी नाम होता है, फीलिंग्स का भी नाम होता है, वो भी तो noun है। जितने भी एक्शन कार्य होते हैं, जैसे योगा, एक्सरसाइज, ये क्या है, एक एक्शन, एक कार्य होता है। ओके, क्वालिटी, स्टेट, अवस्था, सैडनेस, हैप्पीनेस, अवस्थाएं हैं एक हमारी, ये भी noun होता है। ठीक है, तो जो नहीं दिखता वो भी noun है, जिसका एक नाम है, जिसे abstract noun कहते हैं। भाववाचक संज्ञा जो हमारी भावनाएं होती है वो दिखती थोड़ी है। तो याद रखेंगे, अपने भाषा में आप याद रखिएगा, इस यूनिवर्स में कुछ भी दिख रहा है उसका एक कुछ ना कुछ नाम होगा, कुछ ना कुछ नाम होगा, उसे हम क्या बोलेंगे, noun बोलेंगे। और जो नहीं दिख रहा, जो नहीं दिख रहा, जो हमारी भावनाएं हैं, जो हमारी फीलिंग है, जितनी फीलिंग्स हैं, एक्शन है, क्वालिटी है, स्टेट अवस्था है, वो भी noun है। ठीक है, चलिए तो अब अपने डेफिनेशन पे आ जाते हैं। आप इसको भी याद कर सकते हैं, नहीं तो आपको बचपन में याद भी करवाया गया होगा कि noun is the name of the Noun is the name of a person, place, things. Okay, किसी पर्सन का नाम, किसी प्लेस का नाम, किसी थिंग का नाम, उसे क्या बोलते हैं? noun बोलते हैं। वही एग्जाम्पल, वही हम डेफिनेशन लिखे हैं कि the word used as the name to indicate, name to indicate a person, place, things. अब देखिए पर्सन मतलब क्या होता है? किसी व्यक्ति का नाम, राम, श्याम, मोहन, रोहन जो भी है। प्लेस मतलब क्या हो जाएगा? प्लेस मतलब कोई स्थान का नाम, जैसे यूपी, दिल्ली, कुछ भी हो जाएगा प्लेस का नाम। आपके गांव का नाम कुछ ना कुछ प्लेस का नाम है, आपके शहर का नाम कुछ ना कुछ प्लेस का नाम है। आप बोलेंगे हाँ। कोई वस्तु, जितनी भी वस्तुएं हैं, वस्तुएं हैं, जैसे आपको अपना पेन दिख रहा, अपना कॉपी दिख रहा, अपना बुक दिख रहा, वो भी एक वस्तु है, वो भी noun है, ठीक है। चलिए एग्जाम्पल क्या है देखिएगा, Mohan is a good boy, Mohan is good boy, Mohan is good boy. Okay, अब देखिए यहाँ पे मोहन किसी पर्सन का नाम है, आप बोलेंगे हाँ पर्सन का तो नाम है मोहन, सोहन किसी पर्सन का नाम है, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए किसी noun से पहले अगर विशेषता बताती है, मतलब हम देखिए अभी noun पे बात कर रहे हैं हम लोग, तो ये गुड बस इतने ही बता दे रहे हैं, गुड काम क्या कर रहा है, ये विशेषता बताने का काम कर रहा है, और किसका, तो जो noun है उसकी विशेषता बताने का काम कर रहा, ये एडजेक्टिव है। लेकिन बॉय, बॉय मतलब तो लड़का होता है। Mohan is a good boy, Mohan क्या है, एक अच्छा लड़का है, ठीक है। और वैसे भी अगर क्वेश्चन करेंगे मोहन इज what, तो मोहन क्या है, अच्छा लड़का है, तो लड़का है, ये बॉय भी क्या हो जाएगा, बॉय भी यहाँ पे noun हो जाएगा, जबकि मोहन भी यहाँ पे noun हो जाएगा, सही है, ओके। अब अगला दूसरा एग्जाम्पल है, reading is a good habit. आप बोलेंगे what is good habit, मतलब क्या गुड हैबिट है, तो आप बोलेंगे रीडिंग। क्या से क्वेश्चन करते हैं, क्या, कौन, ओके, किसको से क्वेश्चन जब करते हैं तो noun पता चलती है। इंग्लिश में बात करें what, who, हुम से क्वेश्चन जब करते हैं तो noun के बारे में पता चलता है। तो आप पूछेंगे ना, जैसे कोई बोला reading is a good habit, तो आप बोलेंगे क्या गुड हैबिट है, तो कोई बोलेगा रीडिंग, आप बोलेंगे रीड मतलब तो वर्ब पढ़ना होता है, वर्ब है ये, लेकिन इसमें आईएनजी लगा दिया है ना, तो किसी भी वर्ब के फर्स्ट फॉर्म में जब आईएनजी लगता है, आईएनजी लगता है तो जेरंड बन जाता है, वर्बल noun कहते हैं उसको, वो भी noun की तरह काम करता है, जिससे abstract noun कह दिया जाता है, ठीक है। तो अब देखिए रीडिंग क्या है, रीडिंग noun है, रीडिंग भी noun है, ओके, इज तो वर्ब है यहाँ पे और ए आर्टिकल है, ठीक है। लेकिन यहाँ पे देखिए हैबिट के पहले क्या आ गया, गुड, तो आपको बता दिए गुड तो एडजेक्टिव है, इसको आपको नहीं देखना है, एडजेक्टिव वाले टॉपिक में आपको देखना है कि क्या होता है ये। लेकिन ये habit, reading is a what, good habit, habit क्या है, हैबिट भी noun है, हैबिट भी एक प्रकार का noun है, हैबिट भी noun है हमारा। हैबिट तो दिखता नहीं है, आप बोलेंगे हैबिट तो दिखता नहीं है हमारा, हैबिट जो आदतें होती हैं, आदतें दिख, आदतें दिखती हैं, आप बोलेंगे ना ये हमारी आदतें अच्छी भी हो सकती हैं, बुरी भी हो सकती हैं, ठीक है।
तो समझ में आ गया। तो noun आप तो पहचान लेंगे noun. अब आगे चलते हैं noun के प्रकार पे। तो देखिए noun के प्रकार पे बात करें तो सबसे पहली बात, और हम detail proper noun, common noun, collective noun, abstract noun, material noun पे डिटेल वीडियो बनाएंगे। अभी आपको हम noun होता क्या है वो बताए हैं, और noun के प्रकार कितने होते हैं वो बताए हैं। noun किसी वाक्य में आ जाए तो आप पहचान कैसे करें करेंगे वो बताए हैं। लेकिन noun का डिटेल लगभग हम 10 क्लास 10 वीडियो अपलोड करेंगे noun का। तो आप लोग इसीलिए बोले हैं कि चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और आने वाले वीडियो को फॉलो करिएगा, क्योंकि एक वीडियो में इतना लंबा अगर बना देंगे तो आप भी देखने में बोर हो जाएंगे और हम भी बना नहीं पाएंगे। हम बनाने के लिए तो बना सकते हैं, क्योंकि हमारे चैनल पे तीन-तीन घंटे का वीडियो है, दो-दो घंटे का वीडियो है, ठीक है, ऑफलाइन क्लास का। तो आप इसको देख लीजिए और याद करिए कि noun कितने प्रकार के हैं। सबसे पहले बात करें proper noun. सबसे पहले बात करें proper noun. प्रॉपर मतलब किसी व्यक्ति विशेष का नाम होता है। ये जनरल इंट्रोडक्शन है, ठीक है ना। पहले इतना आप याद करिए, आने वाले नेक्स्ट वीडियो में डिटेल इस पर बात करेंगे हम लोग। proper noun मतलब व्यक्ति विशेष का नाम होता है, किसी खास का नाम होता है, जैसे राम, श्याम, मोहन, रोहन, किसी व्यक्ति विशेष का नाम, इसीलिए इसका नाम होता है व्यक्तिवाचक संज्ञा। proper noun मतलब आप बोलेंगे proper noun मतलब व्यक्तिवाचक संज्ञा। अगला common noun. common noun मतलब कॉमन एक समूह, एक कॉमन मतलब एक सामान्य की बातें करता है, ओके, एक जाति की बात करता है, common noun, okay, common noun. अब common noun मतलब क्या, ऐसा नाम, ऐसा कॉमन नाम लीजिए, जैसे मान लीजिए हम बहुत सारे यहाँ पे व्यक्तियों को खड़ा कर दिए हैं, सब मेल है और सब लड़के हैं, तो आप क्या बोलेंगे, कोई पूछेगा ये क्या है, तो आप बोलेंगे लड़का, वो क्या है, लड़का। मतलब एक नाम, एक जो नाम है बॉय, बॉय हम लड़के जितने भी लड़के रहेंगे उन सबको बॉय बोलेंगे। और एक गर्ल जो नाम आएगा वो एक लड़की रहेगी या कोई भी लड़की आ जाए उसको क्या बोला जाएगा, गर्ल। तो एक कॉमन नाम हो गया सबका, कॉमन नाम हो गया, इसे उसको common noun बोलते हैं, ठीक है। तो क्या बोल देते हैं इसको, ये किसी जाति विशेष के बारे में बात करता है, कौन, common noun. आते हैं collective noun. कलेक्टिव मतलब समझ में आ रहा है, कलेक्ट करना, समूह करना, समूहवाचक संज्ञा बोलते हैं। collective noun का हिंदी क्या होता है बोलिएगा, collective noun का हिंदी होता है समूहवाचक संज्ञा, collective noun. अब ये क्या करता है, एक ऐसा नाम दिखाता है, एक ऐसे ग्रुप का दिखाता है, जैसे आर्मी। अब आर्मी में एक सोल्जर तो नहीं होगा, आर्मी में एक सोल्जर तो नहीं होगा, हम क्या बोलेंगे, आर्मी किसे बोलते हैं, आर्मी किसे बोलते हैं, group of soldier, okay. Army क्या होता है, सोल्जर यानी सैनिकों के समूह को क्या बोलेंगे, आर्मी बोल देंगे। तो आर्मी क्या हो जाएगा, आर्मी क्या हो जाएगा, तो आप बोलेंगे यही तो collective noun दिखा रही है, यही तो समूहवाचक दिखा रहा है, एक समूह की बातें कर रहा, ओके। अगला क्या लिखा है, अगला लिखा है abstract noun. आप बोलेंगे abstract noun मतलब क्या होता है, देखिए abstract noun मतलब होता है भाववाचक संज्ञा, बोलिएगा भाववाचक संज्ञा। जितनी भी हमारे फीलिंग्स होती हैं, आपको बताया था ना, एफ से फीलिंग, ए से एक्शन, किसी क्वालिटी का नाम, किसी स्टेट का नाम, किसी फीलिंग भावना का नाम, किसी एक्शन कार्य का नाम, कोई क्वालिटी का नाम, कोई स्टेट का नाम, abstract noun भी कह सकते हैं इसे, यानी भाववाचक संज्ञा होता है। सैडनेस, हैप्पीनेस, ठीक है, ये क्या होता है? abstract noun होता है हमारा। अगला है लास्ट material noun, द्रव्यवाचक संज्ञा। द्रव्यवाचक संज्ञा मतलब क्या? देखिए द्रव्यवाचक संज्ञा मतलब क्या होता है? material noun. जैसे ये पेन बना है, ये क्या किससे बना है? तो आप बोलेंगे ये तो मेटल से बना है, धातु से बना है। अगर धातु से बना है तो ये लोहे से बना है, लोहा से बना होगा ना, लोहे से बना है तो लोहे से बना है तो लोहा क्या होगा? ये material noun, एक नाम है इसका लोहा का, तो material noun होगा, ठीक है, द्रव्यवाचक संज्ञा। ओके, समझ में आ गया? तो ये होता है noun, पांच प्रकार के यहाँ पे हमने लिया है। और ठीक है, अगर बात करें noun को तो पहला क्या है? Proper noun, common noun, collective noun, abstract noun, material noun, ठीक है। तो चलिए ये तो आपको बता दिया गया जर्नल, जर्नल इंट्रोडक्शन। फिर आने वाले वीडियो में आपको कंप्लीट डिटेल एक्सप्लेन किया जाएगा कि proper noun क्या होता है, common noun क्या होता है, collective noun क्या होता है। तो वही चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, भारत माता की जय।